आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Ecosystem forest, grassland, estuaries, pond, lake, wetland. Among this this which is the smallest ecosystem? यहाँ पे पूछा गया है कि जो गिवन यहाँ पे ecosystem है, जैसे कि ecosystem forest, grassland, estuaries, pond, lake, wetland, इनमें से सबसे छोटे जो ecosystem है वो कौन से हैं? तो बेसिकली स्मॉलेस्ट ecosystem का मतलब होता है कि ऐसा ecosystem जहाँ पे क्या होता है कि लिविंग स्पीशीज का नंबर सबसे कम होता है, और लिविंग स्पीशीज का नंबर जहाँ पे कम होता है वहीं यहाँ पे क्या होता है कि स्मॉलेस्ट ecosystem होता है। यानी जहाँ पे रिसोर्सेज जो है वो कम होंगे, उसी के हिसाब से क्या होगा कि यहाँ पे नंबर ऑफ स्पीशीज जो है वो भी यहाँ पे लेस पाया जाएगा। तो इसी हिसाब से देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या गिवन है। तो फर्स्ट जो दिया गया है वो है फॉरेस्ट, और फॉरेस्ट एक बहुत ही वैरायटी या फिर हम लोग कह सकते हैं कि बहुत ही बड़ा एक एरिया होता है, और इसी वजह से फॉरेस्ट में सबसे ज़्यादा प्लांट्स पाए जाते हैं। और प्लांट्स ज़्यादा पाए जाने की वजह से क्या होता है कि जो अदर एनिमल्स या फिर हम लोग कह सकते हैं कि ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनका भी नंबर जो है वो बहुत ज़्यादा ही हाई होता है एज कंपेयर टू अदर। इसलिए फॉरेस्ट का ecosystem हमेशा ही ज़्यादा होता है। वहीं पे अगर Grassland का बात करें तो Grassland में भी ग्रासेस जो है ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, और ग्रासेस ज़्यादा होने पर भी क्या होता है कि यहाँ पे जो स्मॉल माइक्रोब्स होते हैं उनका नंबर सबसे ज़्यादा होता है। और इसी वजह से यहाँ पे भी डिफरेंट टाइप के स्पीशीज जो कि इंसेक्ट स्पीशीज होते हैं वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट जो है वो यहाँ पे Estuaries है, और Estuaries ऐसे जगह को कहते हैं जो कि क्या करता है कि किसी वाटर लैंड को कनेक्ट करता है टेरेस्ट्रियल लैंड से, और वाटर और टेरेस्ट्रियल का जो कनेक्शन होता है उसको हम लोग कहते हैं एस्चुअरी। और वहाँ का सरफेस इतना ही ज़्यादा वायबल होता है और वहाँ पे इतना ही ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं कि वहाँ पे माइक्रोब्स और बाकी जो स्पीशीज होते हैं उनका नंबर बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। और इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि Estuaries में स्पीशीज का नंबर जो है वो कंपेरेटिवली हाई होता है। नेक्स्ट है जो कि यहाँ पे पॉन्ड लिखा गया है, और पॉन्ड एक बहुत ही छोटा सा जगह होता है जहाँ पे मेनली क्या होता है कि वाटर जो है वो लॉक्ड किस्म से पाया जाता है, और लॉक्ड वाटर होने की वजह से यहाँ पे स्पीशीज जो है ये बहुत ही लेस अमाउंट में पाए जाते हैं, क्योंकि इनमें न्यूट्रिएंट्स जो है ये बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड रहते हैं। और इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि सबसे कम स्पीशीज जो है वो पॉन्ड में ही पाए जाते हैं। तो इसीलिए हम इसको यहाँ पे अंडरलाइन करेंगे। बाकी देखते हैं कि नेक्स्ट यहाँ पे लेक है और लेक जो है वो पॉन्ड से बड़ा होता है और बड़ा होने की वजह से क्या होता है कि लेक में बहुत सारे स्पीशीज जो कि हम लोग कह सकते हैं कि जो आ, सी या फिर जो सॉल्ट वाले स्पीशीज होते हैं, सॉल्ट वाटर में जो सारे स्पीशीज या फिर फिशेस रहते हैं, वो भी यहाँ पे आके क्या करते हैं कि मर्ज करते हैं। और इसी वजह से यहाँ पे भी स्पीशीज का नंबर जो है वो एज कंपेरेटिवली पॉन्ड थोड़ा सा हाई दिखाई देता है। वहीं पे अगर हम लोग Wetland का बात करें तो Wetland ऐसे जगह होते हैं जिसको हम लोग स्वैम्प कहते हैं और यहाँ पे भी न्यूट्रिएंट वैल्यू जो है वो अकॉर्डिंगली Estuaries जैसे ही पाया जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे भी स्पीशीज के नंबर जो है वो comparatively medium number of species पाए जाते हैं। तो इसी हिसाब से हम लोग कह सकते हैं कि जो लोएस्ट नंबर ऑफ स्पीशीज होता है वो सिर्फ पाया जाता है पॉन्ड में और इसीलिए हम लोग पॉन्ड को ही यहाँ पे अंडरलाइन कर लेंगे क्योंकि वही यहाँ पे क्या हो जाएगा, सबसे lowest amount of species consist करने वाला हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।